Hello everyone, welcome to Currentpur. तो आज के डेली कर्रेंट अफेयर्स की सीरीज में हम लोग देखेंगे 21 फरवरी 2023 के कर्रेंट अफेयर्स को, और वीडियो में एंड तक बने रहें। वीडियो के एंड में 20 फरवरी 2023 के कर्रेंट अफेयर्स का हम लोग रिवीजन करेंगे, जो कि आपको आने वाले सभी पीसीएस एग्जाम के लिए लाइक यूपीएससी हो, यूपीपीसीएस हो, BPSC, JPSC, all PCS exam के लिए ये काफ़ी हेल्पफुल है। तो चलिए देखते हैं आज का कर्रेंट अफेयर्स। क्वेश्चन है पहला कि भारत के यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस यूपीआई और किस देश के पे नाउ के बीच क्रॉस बॉर्डर कनेक्टिविटी 21 फरवरी 2023 को लॉन्च होंगे? आंसर है इसका ऑप्शन ए सिंगापुर। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और सिंगापुर के प्रधानमंत्री श्री ली सीन लूंग 21 फरवरी 2023 को भारत के यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस यानी कि यूपीआई और सिंगापुर के पे नाउ के बीच क्रॉस बॉर्डर कनेक्टिविटी लॉन्च होंगे। यह लॉन्च भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर श्री शक्तिकांत दास और मॉनेटरी अथॉरिटी ऑफ सिंगापुर के प्रबंधक निदेशक श्री रवि मेनन द्वारा किया जाएगा। इससे सिंगापुर में भारतीय प्रवासियों, विशेष रूप से प्रवासी कामगारों और छात्रों को सिंगापुर से भारत में और भारत से सिंगापुर में तुरंत और कम लागत पर पैसे का हस्तांतरण करने में भी मदद मिलेगी। संयुक्त सैन्य अभ्यास दस्तलिक 2023 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? आंसर है ऑप्शन डी, सभी कथन सत्य हैं। यह भारतीय सेना और उज्बेकिस्तान की सेना के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास है। यह युद्ध अभ्यास पिथौरागढ़ उत्तराखंड में आयोजित किया गया। इस अभ्यास का पहला संस्करण नवंबर 2019 में उज्बेकिस्तान में आयोजित किया गया था। भारतीय सेना और उज्बेकिस्तान की सेना के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास दस्तलिक का चौथा संस्करण है। 20 फरवरी 2023 को विदेशी प्रशिक्षण नोड पिथौरागढ़ उत्तराखंड में शुरू हुआ। उज्बेकिस्तान और भारतीय सेना के 45-45 सैनिक इस अभ्यास में भाग ले रहे हैं। भारतीय सेना की टुकड़ी में गढ़वाल राइफल्स रेजिमेंट की एक इन्फेंट्री बटालियन के सैनिक शामिल हैं। इस अभ्यास का पहला संस्करण नवंबर 2019 में उज्बेकिस्तान में आयोजित किया गया था। किसके द्वारा 18वीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस का आयोजन किया गया? आंसर है ऑप्शन डी, ए तथा बी दोनों द्वारा, यानी कि इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे तथा रेलवे सुरक्षा बल दोनों द्वारा। इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे और रेलवे सुरक्षा बल यानी कि यूआईसी और आरपीएफ द्वारा 21 से 23 फरवरी तक जयपुर में 18वीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस का संयुक्त रूप से आयोजन किया जा रहा है, जो रेलवे सुरक्षा रणनीति भविष्य के लिए तैयारी और दृष्टिकोण विषय पर केंद्रित होगी। दुनिया के सबसे बड़े और अनोखे दिव्यांग पार्क अनुभूति समावेशी पार्क कहाँ बनाया जा रहा है?
आंसर है ऑप्शन सी, नागपुर, महाराष्ट्र में। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री श्री नितिन गडकरी ने नागपुर, महाराष्ट्र में दुनिया के सबसे बड़े और अनोखे दिव्यांग पार्क अनुभूति समावेशी पार्क की आधारशिला रखी। इस पार्क में सभी 21 प्रकार की दिव्यांगता के लिए अनुकूलित सुविधाएं होंगी। इसमें स्पर्श और गंध उद्यान, हाइड्रोथेरेपी इकाई, जल चिकित्सा, मानसिक रूप से विक्षेपित बच्चों के लिए स्वतंत्र कक्ष, मां जैसी सुविधाएं शामिल हैं। यह दुनिया का पहला समावेशी दिव्यांग पार्क है। नब्बे हजार वर्ग फुट क्षेत्र में बन रहे इस पार्क के लिए भारत सरकार के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय द्वारा लगभग 12 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, पिंजौर, हरियाणा में। गिद्ध संरक्षण और प्रजनन केंद्र पिंजौर, हरियाणा में स्थित है। इसकी स्थापना वर्ष 2001 में गिद्ध देखभाल केंद्र के रूप में की गई थी। इसका संचालन बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी द्वारा किया जाता है। इस केंद्र का मुख्य उद्देश्य 15 वर्षों में गिद्धों की तीन प्रजातियों में से प्रत्येक के 25 जोड़ों की एक संस्थापक आबादी स्थापित करना और कम से कम 200 पक्षियों की आबादी का उत्पादन करना और उनका वन्य जीवन में पुनः प्रवेश कराना है। अरुणाचल प्रदेश का सैंतीसवें स्थापना दिवस किस तिथि को मनाया गया? तो आंसर है इसका ऑप्शन सी, 20 फरवरी 2023 को। 20 फरवरी 2023 को अरुणाचल प्रदेश का सैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया जा रहा है। 1986 में भारतीय संविधान में 55वें संशोधन के माध्यम से अरुणाचल प्रदेश 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को भारतीय संघ का 24वां राज्य बना। ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के दौरान वर्ष 1972 तक राज्य को उत्तर पूर्व सीमांत एजेंसी एनईएफए के रूप में नामित किया गया था। 20 जनवरी 1972 को यह एक केंद्र शासित प्रदेश बन गया और इसका नाम अरुणाचल प्रदेश रखा गया। सीईपीसी परियोजना निम्नलिखित में से किन दो देशों की संयुक्त परियोजना है? आंसर है इसका ऑप्शन ए, पाकिस्तान एवं चीन के। China Pakistan economic corridor CPEC परियोजना चीन और पाकिस्तान की संयुक्त परियोजना है। इसे आप ध्यान से देख लें, कभी-कभी होता है क्या एग्जाम में फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है, तो इसे आप ध्यान में रखें। पाकिस्तान में चल रहे वित्तीय संकट और चीन में आर्थिक मंदी का चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारा कार्यक्रम पर काफी गहरा असर पड़ा है, जिसे फिलहाल बंद कर दिया गया है। इस परियोजना को 2013 में लॉन्च किया गया था। परमेश्वरन अय्यर के स्थान पर किसे नीति आयोग के नए सीईओ नियुक्त किया गया है?
आंसर है ऑप्शन डी बीवीआर सुब्रमण्यम को। पूर्व वाणिज्य सचिव बीवीआर सुब्रमण्यम नीति आयोग के नए सीईओ बनाए गए हैं। उनका कार्यकाल दो साल का होगा। सुब्रमण्यम परमेश्वरन अय्यर की जगह लेंगे, जो अब वर्ल्ड बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनाए गए हैं। उपेंद्र कुशवाहा ने जनता दल यूनाइटेड से अलग होकर कौन सा नया पार्टी बनाया है? आंसर है ऑप्शन ए, राष्ट्रीय लोक जनता दल। जनता दल यूनाइटेड के नेता उपेंद्र कुशवाहा ने पार्टी से इस्तीफा देने के बाद अपनी नई पार्टी बना ली है। उनकी नई पार्टी का नाम राष्ट्रीय लोक जनता दल होगा। उपेंद्र कुशवाहा बिहार में अब तक जनता दल यूनाइटेड के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष थे। विश्व सामाजिक न्याय दिवस वर्ल्ड सोशल जस्टिस डे प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन बी 20 फरवरी को। हर साल 20 फरवरी को दुनिया भर में विश्व सामाजिक न्याय दिवस मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का मुख्य लक्ष्य सामाजिक अन्याय के खिलाफ आवाज उठाना और विभिन्न समुदायों को एक साथ लाना है। विश्व सामाजिक न्याय दिवस 2023 की जो थीम है वह है सामाजिक न्याय के लिए बाधाओं पर काबू पाना और अवसरों को उजागर करना। हाल ही में केरल के किस जिले ने सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत के लिए स्वराज ट्रॉफी 2021-22 जीता? आंसर है ऑप्शन सी कोल्लम। केरल के कोल्लम जिला पंचायत ने 2021-22 वित्तीय वर्ष के लिए राज्य में सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत के लिए स्वराज ट्रॉफी जीती है। कन्नूर जिला पंचायत रैंकिंग में दूसरे स्थान पर रही। बाफ्टा पुरस्कार 2023 में किस फिल्म ने सात अवार्ड अपने नाम किया है? आंसर है option A All Quiet on the Western Front. छिहत्तरवें बाफ्टा पुरस्कार की घोषणा कर दी गई है। इस बार इस अवार्ड शो का आयोजन लंदन के रॉयल फेस्टिवल हॉल में आयोजित किया गया। बाफ्टा पुरस्कार 2023 में German film All Quiet on the Western Front ने सात अवार्ड अपने नाम किए हैं। यह फिल्म इस अवार्ड शो की सबसे चर्चित फिल्म बनकर उभरी है। बाफ्टा पुरस्कार 2023 में जो पुरस्कार के दिए गए इन्हें आप एक बार देख लें। बेस्ट फिल्म जो मिला ये All Quiet on the Western Front को मिला। इसमें सर्वश्रेष्ठ निदेशक का भी जो पुरस्कार मिला है ना वो इसी के लिए मिला है, एडवर्ड बर्जर को मिला है All Quiet on the Western Front के लिए। फिर है आपका सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री फिल्म, ये नवलनी को मिला है। सर्वश्रेष्ठ मुख्य अभिनेत्री ये कैट ब्लैंचेट को मिला है। सर्वश्रेष्ठ मुख्य अभिनेता का पुरस्कार ऑस्टिन बटलर को मिला है। सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड फिल्म मिला है गिलर्मो डेल टोरो पिनाचियो को।
तो चलिए अब फटाफट से हम लोग 20 फरवरी 2023 के करंट अफेयर्स का रिवीजन कर लेते हैं। किस टेनिस महिला खिलाड़ी ने लगातार दूसरी बार कतर ओपन खिताब जीता? तो ईगा स्वीतायेक ने। सलमान रुश्दी द्वारा लिखी गई पुस्तक, तो ये ऑप्शन में था, तो ये तीनों पुस्तकें हैं, क्विचोटे, विक्ट्रिसिटी और द सेटेनिक वर्सेस। द्विवार्षिक युद्ध अभ्यास दस्तलिक का चौथा संस्करण भारत और किस देश के बीच प्रारंभ हुआ? तो भारत और उज्बेकिस्तान के बीच। कतर द्वारा लगाए गए भारत के फ्रोजन सी फूड यानी कि समुद्री खाद्य के आयात पर अस्थायी प्रतिबंध में किसकी पुष्टि करती है? तो विब्रियो हैजा की। किसने रणजी ट्रॉफी 2022-23 का खिताब जीत लिया है? तो सौराष्ट्र ने। यूरोपीय देश जिसने पहली बार मासिक धर्म अवकाश मेंस्ट्रुअल लीव प्रदान करने वाला कानून पारित किया है तो वो है स्पेन। कहाँ 13 से 15 फरवरी तक वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 का आयोजन किया गया? तो दुबई में किया गया। हाल ही में जारी ग्लोबल लेबर रेजिलियंस इंडेक्स 2023 में कौन टॉप पर रहा, यानी कि कौन सा देश टॉप पर रहा? तो डेनमार्क। भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के अंतर्गत जी ट्वेंटी के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक के गवर्नरों की पहली बैठक 24 से 25 फरवरी 2023 को कहां आयोजित की जाएगी? तो बेंगलुरु, कर्नाटक में। टीम इंडिया ने दुबई में आयोजित Asia mixed team badminton championship में कौन सा पदक जीता? तो कांस्य पदक जीता। तो ये थे आज के करंट अफेयर्स। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको सबसे पहले सबसे सटीक बिल्कुल पीसीएस वाला करंट अफेयर्स की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।